राजस्थान की शिक्षा nagari कोटा, जहां लोग अपने बच्चों को अपने और उनके सपने पूरे करने भेजते हैं, लेकिन बच्चे वहां से कफन में लपटकर घर वापस जा रहे हैं। शिक्षा nagari कहे जाने वाले शहर में हर दिन के साथ बच्चों के सुसाइड केस बढ़ते जा रहे हैं। बात इस साल की करें तो अभी तक साल 2024 में कोटा में 9 कोचिंग छात्रों ने सुसाइड किया है। बीते 48 घंटों में 2 छात्रों के सुसाइड के बाद कोटा प्रशासन अब बड़े एक्शन लेने जा रहा है। कोटा एसपी अमृता की रिपोर्ट पर जिला कलेक्टर रविंद्र गोस्वामी ने उन हॉस्टल और पीजी को सीज करने का आदेश दिया है, जहां रह रहे 2 छात्रों ने बीते 3 दिनों में सुसाइड किया। कोटा डीएम के इस फैसले से कोचिंग और पीजी संचालकों में हड़कंप मच गया। दरअसल मंगलवार को कोटा में रहकर परीक्षा की तैयारी कर रहे धौलपुर के छात्र भरत ने सुसाइड कर लिया। भरत के कमरे में एंटी हैंगिंग डिवाइस नहीं लगा था। भरत ने अपने सुसाइड लेटर में पिता को सॉरी भी बोला। भरत ने सुसाइड लेटर में लिखा, सॉरी पापा, इस बार भी मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। भरत के सुसाइड के बाद प्रशासन ने हॉस्टल और पीजी को सीज करने का आदेश दिया। कोटा में बीते 3 दिनों में जिन 2 छात्रों ने सुसाइड किया है, उनके कमरे में एंटी हैंगिंग डिवाइस नहीं लगी। अगर इन छात्रों के कमरे में एंटी हैंगिंग डिवाइस लगी होती तो शायद वो नहीं जाते, लेकिन प्रशासन के स्पष्ट निर्देश के बाद भी इनके कमरे में एंटी हैंगिंग डिवाइस नहीं लगाया गया, जिस कारण अब प्रशासन ने इन हॉस्टल और पीजी को सीज करने का निर्देश दिया है। बता दें कि कोटा में पिछले साल 2 दर्जन से ज्यादा स्टूडेंट ने सुसाइड किया था, जिसके बाद पूर्ववर्ती सरकार ने गाइडलाइन बनाई थी और उसे सख्ती से लागू करने के निर्देश भी दिए, लेकिन साल 2024 में भी कोचिंग स्टूडेंट के सुसाइड के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं। 4 महीने में कोचिंग स्टूडेंट के सुसाइड के मामले सामने आने के बाद अब एक बार फिर कोचिंग सिस्टम और कोचिंग संस्थानों पर गाइडलाइन का पालन क्यों नहीं किया जैसे कई सवाल उठे। 23 जनवरी मोहम्मद जैद, 29 जनवरी निहारिका सिंह, 1 फरवरी नूर मोहम्मद, 16 फरवरी परमजीत राय, 18 फरवरी शिवम राघव, 21 फरवरी रचित संध्या, 9 मार्च अभिषेक, 28 अप्रैल सुमीत, 23 अप्रैल भरत। ये वो बच्चे हैं जिन्होंने इन 5 महीने में सुसाइड किया है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the nagari news. मैं शेख जूही।